हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स यहाँ पर असम एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से टीचर रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस होता है LP टीचर और UP टीचर्स का, उनका सिलेक्शन प्रोसेस को चेंज करके नया रूल, नया प्रोसेस लाया गया है। और यहाँ पर फ्रेंड्स इस रूल को काल कैबिनेट मीटिंग जो हुआ था उसमें इस रूल को पास करा दिया गया है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम लोग जानेंगे लोअर प्राइमरी स्कूल टीचर्स और अपर प्राइमरी स्कूल टीचर्स का सिलेक्शन प्रोसेस अभी कैसे किया जाएगा, उसको हम लोग डिटेल्स में समझेंगे। पहले क्या होता था फ्रेंड्स, पहले लोअर प्राइमरी स्कूल टीचर्स के लिए हायर सेकेंडरी का परसेंटेज, डीएलएड का परसेंटेज और टेट का परसेंटेज को लेके ही सिलेक्शन किया जाता था। अभी यहाँ पर फ्रेंड्स उस प्रोसेस को चेंज करके नया प्रोसेस लाया गया है। फ्रेंड्स नया प्रोसेस में अगर हम लोग लोअर प्राइमरी स्कूल टीचर्स की बात करें तो friends lower primary school teachers के लिए पहले तो आपका हायर सेकेंडरी का जो टोटल मार्क्स है, टोटल मार्क्स जैसे कि मान लीजिए हायर सेकेंडरी में टोटल मार्क्स 500 मार्क्स का एग्जाम होता है और 500 मार्क्स का एग्जाम देके मान लीजिए आपने 400 मार्क्स स्कोर किया है तो उस 400 मार्क्स का 5% लिया जाएगा, उस 400 का 5% लिया जाएगा। फर्स्ट में यहाँ पर 5% percentage of marks secured in higher secondary और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन, तो जो मार्क्स आपको हायर सेकेंडरी में मिला है उसका 5% लिया जाएगा। और उसके बाद फ्रेंड्स डीएलएड या बीएल बीएड में जो मार्क्स आपको मिला है उस टोटल मार्क्स का 5% लिया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आसाम टेट हो या सी टेट हो, जो टेट दे के आप अप्लाई करेंगे उसी टेट का, उसी टेट में जितना मार्क्स आपको मिला है उस मार्क्स का 85%, मान लीजिए आपने 150 मार्क्स का टेट दे के मान लीजिए आपने 100 स्कोर किया तो उस 100 का 85% लिया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर 5 मार्क्स रखा गया है एनसीसी सर्टिफिकेट, सी सर्टिफिकेट के लिए 5 मार्क्स और बी सर्टिफिकेट के लिए 3 मार्क्स यहाँ पर दिया जाएगा अगर आपके पास है। और इनमें से यहाँ पर फ्रेंड्स और लगा के दे दिया जाएगा, मतलब यहाँ पर इनमें से तीन, तीनों में से एक लिया जाएगा, एनसीसी, आइदर एनसीसी या फिर फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आपके पास स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है तो, या फिर अगर आपके पास फाइन आर्ट्स का सर्टिफिकेट है तो इन तीनों में से एक अगर आपके पास है तो वो लेके यहाँ पर Calculation किया जाएगा। अगर आपके पास तीनों नहीं है तो तब तो आपको यहाँ पर ऊपर का तीनों लेके यहाँ पर आपका मार्क्स कैलकुलेट किया जाएगा। तो फ्रेंड्स नया रूल जो लाया है उसमें यहाँ पर ज़्यादा फोकस रखा गया है, ज़्यादा मार्क्स रखा गया है टेट में, तो आपको सिलेक्शन पाने के लिए ज़्यादा मार्क्स आपको टेट में लाना पड़ेगा, तब जाके यहाँ पर आप सिलेक्शन में हिस्सा पाएंगे।
फ्रेंड्स, अगर हम लोग अपर प्राइमरी स्कूल टीचर्स का सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो friends upper primary school teachers का सिलेक्शन प्रोसेस में पहले तो यहाँ पर फ्रेंड्स हायर सेकेंडरी का जो टोटल मार्क्स है उस मार्क्स से 5% मार्क्स लिया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स ग्रेजुएशन में यहाँ पर आपको जितना मार्क्स मिला है उसका 5% लिया जाएगा। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा गया है फ्रेंड्स, अगर आपके पास मेजर सब्जेक्ट है, अगर आप मेजर लेके यहाँ पर ग्रेजुएशन पास किया है तो उसके इसमें मेजर का मेजर सब्जेक्ट का जो मार्क्स है उसको ही यहाँ पर टोटल मार्क्स मान के उसका 5% ले लिया जाएगा। और उसके बाद फ्रेंड्स थर्ड में यहाँ पर डीएलएड का परसेंटेज या बीएड का परसेंटेज ले लिया जाएगा। डीएलएड या बीएड का 5%, डीएलएड या बीएड में आपको जितना मार्क्स मिला है उसका 5% लिया जाएगा। और उसके बाद फ्रेंड्स फोर्थ में आपको एटेट या सीटेट में आपको जितना मार्क्स मिला है उसका 80% लिया जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स चार Calculation तो आपने देख लिया है। हायर सेकेंडरी का जितना मार्क्स आपको मिला है हायर सेकेंडरी में उसका 5%, ग्रेजुएशन में जितना मार्क्स मिला है उसका 5%, ग्रेजुएशन में यहाँ पर अगर आपके पास मेजर है तो मेजर में जितना मार्क्स मिला है उसका 5%, उसके बाद डीएलएड या बीएड में जितना मार्क्स मिला है उसका 5%, उसके बाद एटेट या सीटेट में जितना मार्क्स मिला है उसका 80% ले लिया जाएगा। एंड लास्ट में फ्रेंड्स इन तीनों में से 5 मार्क्स फॉर इन तीनों में से किसी एक कंसिडर किया जाएगा, आइदर एनसीसी सर्टिफिकेट या स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट या फिर fine arts and cultural activities का सर्टिफिकेट। अगर आपके पास तीनों नहीं है तो उस केस में आप 5 मार्क्स कम पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर एनसीसी सर्टिफिकेट में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, अगर आपके पास एनसीसी सी सर्टिफिकेट है तो 5 मार्क्स मिलेगा, अगर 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 आपके पास एनसीसी बी सर्टिफिकेट है तो आपको 3 मार्क्स मिलेगा। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है। तो कुछ इस तरह से friends lower primary school teachers और अपर प्राइमरी स्कूल टीचर्स का सिलेक्शन किया जाएगा। तो फ्रेंड्स अभी यहाँ पर ज़्यादा आप लोगों को सीटेट या एटेट, असम टेट या सीटेट में ज़्यादा मार्क्स स्कोर करना है। अगर आप उसमें जितना ज़्यादा मार्क्स करेंगे उतना यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस में, सिलेक्शन लिस्ट में आपका नाम आने का चांस है। फ्रेंड्स यहाँ पर वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends for watching this video.